Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, नेक्स्ट रेगुलेशन 2023 के लिए NMC ने स्टेक होल्डर से कमेंट्स मांगे हैं। दरअसल अक्टूबर 2023 में यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने नेक्स्ट एग्जाम को 2020 बैच से इंप्लीमेंट करने के लिए और स्टेट और medical कॉलेजेस की इस नेक्स्ट एग्जाम के लिए तैयारी सुनिश्चित करने के लिए एक सेवन मेंबर्स की कमेटी गठित की थी। इस कमेटी के रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंग यह है पब्लिक कमेंट्स मांगे गए हैं, यानी कि स्टेक होल्डर से कमेंट्स मांगे गए हैं। ये जो आप पब्लिक नोटिस देख रहे हैं, इसके अंदर ये कहा गया है कि कमेटी की रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंग नेक्स्ट एग्जाम को इंप्लीमेंट करने के लिए ये कमेंट्स मांगे गए हैं। इसमें ये भी कहा गया है कि स्टेक होल्डर पहले इस रेगुलेशन को एक बार अच्छी तरह रीड कर ले और इसके अंदर जो भी कमियां हैं उसको यहाँ ये लिंक दिया गया है फीडबैक का, इस लिंक में कुछ क्वेश्चंस हैं, उस क्वेश्चंस के थ्रू अपने ओपिनियन आप दे सकते हैं। यहाँ हम आपको यहाँ पर ये रेगुलेशन के बारे में भी बताएंगे, क्या रेगुलेशन है ये नेक्स्ट एग्जाम का, किस प्रकार से ये नेक्स्ट एग्जाम इंप्लीमेंट होगा, क्या होगा इसमें, उसके बारे में भी बताएंगे और उसके बाद आपको कैसे कमेंट्स देना है उसके बारे में बात करेंगे। तो अभी हम देख लेते हैं कि ये आपको कमेंट्स का रिप्लाई कैसे देना है, यानी कि आपका जो कमेंट्स का ओपिनियन है वो कैसे देना है। तो इसमें सिंपली सी ये लिंक दिया गया है, इस लिंक पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे एक फॉर्म ओपन हो जाएगा जहां पर आपने फीडबैक देना है। तो यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, उन क्वेश्चंस पर आपने सेलेक्ट करना है उनके आंसर पर और उसके बाद में सबमिट करना है। इसमें लिखा गया है कि जो स्टेक होल्डर्स हैं वो अपना सजेशन सबमिट कर सकते हैं, ये रिलेटेड टॉपिक के बारे में फीडबैक दे सकते हैं और लास्ट में अगर उनका कोई फीडबैक है तो एक खाली बॉक्स है उसके अंदर इस फॉर्म के अंत में अपना फीडबैक दे सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले ये पूछा गया है कि जो स्टेक होल्डर्स है, यानी कि ये फीडबैक प्रोवाइड कर रहे हैं वो स्टूडेंट है, आप फैकल्टी हैं, इंस्टीट्यूट, कॉलेज और यूनिवर्सिटी के मेंबर्स हैं या फिर अदर्स है, तो आप जिससे संबंधित हैं उस पर आप क्लिक कर दीजिए। इसके बाद में नेक्स्ट में पूछा गया है कि नेक्स्ट एग्जाम कैसा होगा, या तो ये mbbs फाइनल ईयर के रिप्लेस वाला एग्जाम होना चाहिए या ये सेपरेट होना चाहिए। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन टाइम मैनर के बारे में भी है कि ये कैसे होना चाहिए, जो mbbs में फर्स्ट में admission लेता है उससे स्टार्ट होना चाहिए या कैसे होना चाहिए ये। इसमें नीचे एक अदर का ऑप्शन भी दिया गया है, इसमें आप अदर में भी टाइप कर सकते हैं आपका जो भी ओपिनियन है इसमें। इसके बाद में जो एग्जाम है, क्वालिफाइंग एग्जाम है, वो किसके लिए है, इसमें भी आप यहाँ ये दे सकते हैं। इसके बाद जो एग्जाम है वो एमसीक्यूज होना चाहिए, थ्योरी बेस्ड होना चाहिए, एग्जाम वन, नेक्स्ट वन और नेक्स्ट टू प्रैक्टिकल और क्लिनिकल बेस्ड होना चाहिए, इसमें भी आप यहाँ टिक कर सकते हैं। इसके बाद इसका पैटर्न क्या होना चाहिए, कंप्यूटराइज्ड बेस्ड एमसीक्यूज होना चाहिए या थ्योरी होना चाहिए, यानी कि रिटर्न में होना चाहिए, या फिर कोई आपका अदर ओपिनियन है तो आप यहाँ अदर में भी लिख सकते हैं।
नेक्स्ट टू का एग्जाम कैसा होना चाहिए, थ्योरी होना चाहिए, प्रैक्टिकल क्लिनिकल होना चाहिए या अदर होना चाहिए, आप यहाँ दे सकते हैं इसमें। इसके बाद सिलेबस क्या होना चाहिए, उसमें only final year part two के एग्जाम के क्वेश्चन आनी चाहिए या part one part two final year MBBS के एग्जाम के क्वेश्चन आनी चाहिए, या फिर ये आ, सभी फोर इयर्स का होना चाहिए सिलेबस, इसमें कौन सा सिलेबस होना चाहिए, कौन से पार्ट का सिलेबस होना चाहिए, ये आप इसमें टिक कर सकते हैं इसमें। इसके बाद सप्लीमेंट्री चांसेस कितने मिलने चाहिए, एक मिलने चाहिए, दो मिलने चाहिए, अदर में आप तीन चार पांच जो भी है वो लिख सकते हैं। और इसमें जो एग्जाम है वो कौन एकेडमिक ईयर में कितनी बार होना चाहिए, एक बार होना चाहिए, दो बार होना चाहिए या ज्यादा बार होना चाहिए, कितनी बार होना चाहिए, आप अदर्स में यहाँ लिख सकते हैं। counseling कितनी बार होनी चाहिए एक एकेडमिक ईयर में, तो ये एक बार होनी चाहिए या दो बार होनी चाहिए, अदर में आप तीन चार पांच बार जितने भी आप बार है वो लिख सकते हैं, आप अपने ओपिनियन लिख सकते हैं। लास्ट में आप यहाँ दे सकते हैं इसके रिगार्डिंग आपका जो भी फीडबैक है नेक्स्ट रेगुलेशन 2023 के रिगार्डिंग इन क्वेश्चन के अलावा जो भी आपका अदर फीडबैक है आप यहां लिख सकते हैं your answer में। अगर आपने ये पहले दे दिया है फिर आप सोच रहे हैं कि मैंने तो इसमें गलत फिल कर दिया, तो क्लियर फॉर्म पर क्लिक कर देंगे तो ये फिर से फॉर्म क्लियर हो जाएगा और फिर से आप अपना ओपिनियन सबमिट कर सकते हैं, क्लिक कर सकते हैं उस पर और लास्ट में यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार से नेक्स्ट रेगुलेशन 2023 के लिए आप अपने ओपिनियन या कमेंट्स इस प्रकार से भेज सकते हैं। ध्यान रहे कि इसकी last date seventh of February twenty four रखी गई है, यानी कि सात फरवरी 2024 तक ऑनलाइन ये आपको कमेंट्स भेजना है। मैंने जो आपको लिंक बताया उस पर क्लिक करना है, आपको इस प्रकार का लिंक मिल जाएगा, यहाँ पर आपको ये फिल करके सबमिट करना है। तो ये तो हो गई इस नोटिस की बात। अब या ये देख लेते हैं कि इस रेगुलेशन में क्या-क्या है। हालांकि इस रेगुलेशन के बारे में मैं पहले वीडियो बना चुका हूं, फिर भी आपको दोबारा बता देता हूं कि इस रेगुलेशन में क्या है। तो आप एक बार इस रेगुलेशन को पढ़ लें अच्छी तरह से और उसके बाद अपने ओपिनियन दे इसमें। तो इसमें यहाँ पर ये NMC की वेबसाइट पर रूल एंड रेगुलेशन की टेब में ये है, तो आप वहां से भी इसको क्लिक करके पढ़ सकते हैं और यहां पर क्लिक करके भी इस रेगुलेशन को पढ़ सकते हैं। मैं यहां पर क्लिक करता हूं इस लिंक पर, तो इस पब्लिक नोटिस में ये लिंक दिया गया है। तो ये पूरा का पूरा गजट आ जाता है। ये गजट 27 जून 23 को पास हो गया है, लेकिन फिर भी अगर ये कमेटी द्वारा कोई सजेशन होगा, रिकमेंडेशन होगा आपके कमेंट्स के अकॉर्डिंग, तो इसमें चेंजिंग हो सकता है। तो ये जो 2023 का नेक्स्ट के लिए रेगुलेशन बना है, इसके अंदर ये क्लियर है कि all under graduate medical students को जो mbbs course कर रहे हैं medical कॉलेजेस में, जो NMC के द्वारा अप्रूव्ड है medical कॉलेजेस, उनको ये टेस्ट देना पड़ेगा, नेक्स्ट वन और नेक्स्ट टू देना होगा। इसमें मैं आपको बता दूं कि नेक्स्ट वन एग्जाम है, ये आपको नेक्स्ट वन एग्जाम जैसे ही आपका फाइनल ईयर कंप्लीट हो जाता है उसके बाद देना होगा, उसके बाद इंटर्नशिप कंप्लीट करनी होगी, उसके बाद नेक्स्ट टू एग्जाम देना होगा। नेक्स्ट के दो एग्जाम होंगे, नेक्स्ट वन और नेक्स्ट टू।
अब इसमें ये एग्जाम सभी स्टूडेंट को देने पड़ेंगे जो इंडिया के medical college में यहाँ mbbs कर रहे हैं, इंक्लूडिंग नेशनल इंपॉर्टेंस। मैं आपको बता दूं कि नेशनल इंपॉर्टेंस के जो इंस्टीट्यूट हैं उसमें सारे एम्स आते हैं, उसके अलावा चार इंस्टीट्यूट और आते हैं, पीजीआई इसमें चंडीगढ़ आता है, उसके बाद में निमहंस बेंगलुरु आता है, जिपमर आता है और इसके बाद में त्रिवेंद्रम का इंस्टीट्यूट आता है। तो ये चार इंस्टीट्यूट इसके साथ में सारे एम्स आते हैं, तो ये सभी के लिए एग्जाम कंपलसरी है। इसके अलावा जो फॉरेन कंट्री से स्टूडेंट mbbs करके आते हैं, जो एफएमजीए एग्जाम देते हैं, वो एफएमजीए एग्जाम रिप्लेस करके यहाँ उनको ये नेक्स्ट एग्जाम देना पड़ेगा। जैसे इंडिया वाले एग्जाम देंगे, इंडिया में जो mbbs कर रहे हैं स्टूडेंट वो एग्जाम देखें, सेम प्रोसीजर उनके लिए भी है। तो ये इसमें आप पढ़ सकते हैं, पूरा का पूरा रेगुलेशन में लिखा हुआ है। अब नेक्स्ट स्टेप वन के बारे में पढ़ते हैं, नेक्स्ट वन के बारे में पढ़ते हैं। तो ये थ्योरेटिकल एग्जाम होगा, ये एमसीक्यूज होंगे, इसमें सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे इसमें, और कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन मोड का एग्जाम होगा। ये मेनली छह सब्जेक्ट का एग्जाम होगा, जिसमें तीन सब्जेक्ट मेन सब्जेक्ट होंगे और तीन सब्जेक्ट सब सब्जेक्ट होंगे। जो तीन सब्जेक्ट मेन सब्जेक्ट होंगे उसमें मेडिसिन, सर्जरी और ओबीजी रहेगा, और जो तीन सब सब्जेक्ट रहेंगे उसमें पीडिया, ईएनटी और ओप्थाल रहेगा। तो ये सारे के सारे सब्जेक्ट रहेंगे इसमें, फाइनल ईयर के और थर्ड ईयर के सब्जेक्ट इसमें आएंगे, फाइनल ईयर फर्स्ट प्रोफेशनल के और second प्रोफेशनल के। इसके अलावा ये जो एग्जाम होगा ये साल में दो बार कंडक्ट होगा, मई महीने में कंडक्ट होगा और नवंबर महीने में कंडक्ट होगा। ये इसमें जो अटेम्प्ट्स हैं ये अनलिमिटेड हैं, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है अटेम्प्ट्स का कि इतने ही अटेम्प्ट देने दे पाएगा एक स्टूडेंट। लेकिन ये कब तक दे सकता है? जब आप mbbs में एंट्री ले सक-, लेते हैं उसके टेन इयर्स के अंदर अंदर आपको कंप्लीट करना होगा इसमें। इसके बाद में इसमें नेक्स्ट में ये है कि जो इसका अटेम्प्ट है वो अनलिमिटेड है, लेकिन जो नेक्स्ट टू का एग्जाम है वो नेक्स्ट टू का एग्जाम जब आप देंगे तो वो नेक्स्ट वन क्लियर करने के बाद ही ये एग्जाम देंगे। इसमें नेक्स्ट वन का एग्जाम आप स्क्रो, स्कोर इंप्रूवमेंट के लिए कितनी भी बार दे सकते हैं, कोई इसमें आपके लिए अटेम्प्ट नहीं है कि इतने अटेम्प्ट ही आपको देने पड़ेंगे। तो नेक्स्ट वन एग्जाम आप कितनी अटेम्प्ट, लेकिन दस साल के अंदर अंदर आपको क्लियर करना पड़ेगा। अब नेक्स्ट टू के बारे में, नेक्स्ट टू जो एग्जाम होगा वो प्रैक्टिकल और क्लिनिकल बेस्ड एग्जाम होगा। इसमें सेवन सब्जेक्ट्स होंगे, इसमें ऑर्थो और जोड़ दिया गया है, medicine, surgery, OBG, pedia, ENT, ophthal और ऑर्थो, ये सेवन सब्जेक्ट क्लियर करने होंगे। अब next exam, next two exam के लिए भी कोई लिमिट नहीं है, ये भी साल में दो बार होगा और इसके लिए भी कोई लिमिट नहीं है। इसके अंदर आप कितनी ही बार नेक्स्ट टू एग्जाम दे सकते हैं। ये सेवन सब्जेक्ट्स में अगर कोई कैंडिडेट तीन से ज्यादा सब्जेक्ट में फेल हो जाता है तो उसको फिर से सेवन सब्जेक्ट की एग्जाम देनी होगी। अगर वो तीन से कम सब्जेक्ट में फेल होता है तो फेल हुए सब्जेक्ट्स की उसको एग्जाम देनी होगी। अब इसका स्कोर की बात कर लेते हैं तो इसका जो स्कोर है नेक्स्ट वन का, वो स्कोर आपको एक तो इसमें पास करने के लिए, नेक्स्ट वन पास करने के लिए होगा, उसके बाद में आप नेक्स्ट वन पास करेंगे तो इंटर्नशिप कर पाएंगे। दूसरा, पीजी के एंट्रेंस एग्जाम के लिए भी ये काम आएगा, यानी कि पीजी का एंट्रेंस एग्जाम इसी से होगा और इसमें 50% आपको पासिंग के लिए परसेंटेज चाहिए। इसमें यहां मैं आपको बता दूं कि परसेंटाइल बेस नहीं है, ये परसेंटेज बेस है। 540 का इसमें पेपर होता है, उसमें हाफ आपको लाना होगा। इसके अंदर ये क्लियर लिखा गया है कि जो पार्ट सॉरी नेक्स्ट वन का जो एग्जाम है, नेक्स्ट एग्जाम नेक्स्ट वन के एग्जाम में आप एक एक सब्जेक्ट क्लियर कर सकते हैं। जैसे मान लो कोई स्टूडेंट छह सब्जेक्ट में दो सब्जेक्ट एक बार पास कर लेता है, उसके बाद वो नेक्स्ट ईयर में जो नेक्स्ट शेड्यूल होगा नेक्स्ट वन का, उसके अंदर बाकी सब्जेक्ट चार सब्जेक्ट है वो क्लियर कर सकता है। अगर उन चार सब्जेक्ट में फिर वो दो में फेल हो जाता है तो नेक्स्ट शेड्यूल में फिर वो दो क्लियर कर सकता है, यानी कि वो आपके क्लियर हुए सब्जेक्ट को दोबारा देने की आवश्यकता नहीं है इसमें। इसके बाद में अगर हम इसमें बाद में आगे बात करते हैं कि जो नेक्स्ट वन का स्कोर मैंने आपको बता ही दिया है कि किसके लिए जो पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज हैं पीजी के लिए इसमें काम में आएगा, और इसके अंदर जो मेरिट बनेगी वो मेरिट के लिए जो ये इसमें दिया गया है मेरिट के लिए, जिस कैंडिडेट्स के हायर मार्क्स मेडिसिन में ज्यादा हैं उसको पहले प्रायोरिटी दी जाएगी, सर्जरी में ज्यादा है उसके बाद ओबीजी में, पीडिया में, जिस प्रकार से ये पेपर है उसी प्रकार से उनको मेरिट के अकॉर्डिंग मतलब ऑल इंडिया रैंक घोषित की जाएगी उसी के अकॉर्डिंग, यानी कि टाई ब्रेक वाला सिस्टम इस प्रकार से होगा इसमें। अब हम इसमें बात कर लेते हैं आगे एलिजिबिलिटी की, कौन कौन इसके लिए एलिजिबल है। तो हम जानते हैं कि नेक्स्ट वन के लिए वही कैंडिडेट एलिजिबल है जिन्होंने mbbs कंप्लीट कर ली है, यानी कि first year, second year, third year, final year, चारों प्रोफेशनल क्लियर कर लिए हैं। फाइनल ईयर यानी कि थर्ड ईयर के फर्स्ट प्रोफेशनल और second प्रोफेशनल दोनों कंप्लीट कर लिए हैं, वो इसके लिए एलिजिबल है। नेक्स्ट टू के लिए जिसने इंटर्नशिप क्लियर कर ली है, नेक्स्ट वन क्लियर कर लिया है, वो नेक्स्ट टू के लिए एलिजिबल है यहाँ पर। अब इसका जो स्कोर है वो कैसा, एग्जाम का पैटर्न एक बार हम देख लेते हैं। एग्जाम का पैटर्न इस प्रकार से रहेगा कि जो नेक्स्ट वन रहेगा उसमें मेडिसिन थ्री आवर्स का पेपर होगा और इस थ्री आवर्स में 120 मार्क्स का पेपर होगा इसमें, यानी कि इसमें 120 क्वेश्चंस आएंगे। मेडिसिन के पेपर में थ्री आवर्स के पेपर में 120 मार्क्स का पेपर होगा, 120 क्वेश्चन आएंगे इसमें, टू आवर्स का पेपर होगा। ऐसे ही सर्जरी का होगा और ऐसे ही ओबीजी का होगा। इन तीन मेन सब्जेक्ट के 120 मार्क्स के पेपर होंगे और टू आवर्स का पेपर रहेगा। अब जो तीन सब सब्जेक्ट हैं, पीडिया है, ईएनटी है, ओप्थाल है, इनके वन एंड हाफ़ आवर्स का पेपर होगा। वन एंड हाफ़ आवर्स का मतलब 90 मिनट्स का पेपर होगा और 60 मार्क्स का पेपर होगा। इन सबको मिला के 540 मार्क्स का पेपर होगा, उसमें 50 परसेंट मार्क्स लाना ज़रूरी है। 540 मार्क्स में 540 मार्क्स में 50 परसेंट मार्क्स यानी कि 270 मार्क्स लाना ज़रूरी है, तभी वही स्टूडेंट ये 27 सॉरी 270 मार्क्स हैं, वो सभी सब्जेक्ट में 50 परसेंट अलग अलग लाने होंगे सभी स्टूडेंट को, तब वो इंडिया में इंटर्नशिप कर पाएगा और इंटर्नशिप करने के बाद में वो नेक्स्ट टू एग्ज़ाम देगा और नेक्स्ट टू एग्ज़ाम देने के बाद में उसको डिग्री मिल जाएगी। तो ये है पूरा जो मैंने आपको सिस्टम बताया है। बाकी नेक्स्ट टू एग्ज़ाम के सब्जेक्ट्स, सेवन सब्जेक्ट्स मैंने बता दिए हैं। अब एक बार इस पूरे नेक्स्ट वन और नेक्स्ट टू का पूरा टाइम शेड्यूल देख लेते हैं हम। नेक्स्ट वन होगा स्टेप वन, मई और नवंबर मंथ में कंडक्ट होगा और इसका रिज़ल्ट आ जाएगा जून और दिसंबर फ़र्स्ट वीक में। इसके बाद जो mbbs third year professional second का फाइनल ईयर पार्ट टू का प्रैक्टिकल और क्लिनिकल यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम होगा, ये एग्ज़ाम यूनिवर्सिटी ही कंडक्ट करवाएगा। ये फ़र्स्ट वीक ऑफ़ जून और फ़र्स्ट वीक ऑफ़ दिसंबर में कंडक्ट करवाएगा, यानी कि नेक्स्ट वन कंडक्ट होने के बाद ये प्रैक्टिकल और क्लिनिकल एग्ज़ाम कंडक्ट होगा जो यूनिवर्सिटी द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा और इसका result third week of June और दिसंबर में आ जाएगा। इसके बाद इंटर्नशिप आपकी शुरू हो जाएगी, वो फ़र्स्ट जनवरी में और फ़र्स्ट जुलाई में, जो जिस प्रकार से शेड्यूल रखा गया है दोनों नेक्स्ट का, मई में और नवंबर में, उसी प्रकार से उसके नेक्स्ट मंथ में स्टार्ट हो जाएगी इंटर्नशिप, यानी कि जनवरी में और जुलाई में, एक महीने का गैप देके, और उसका रिज़ल्ट थर्टी फ़र्स्ट दिसंबर और थर्टी जून ट्वेंटी जो भी है वो ईयर है उसके अंदर ये कंप्लीशन हो जाएगा इंटर्नशिप का। अब नेक्स्ट टू है वो थर्ड वीक ऑफ़ जून में और दिसंबर में होगा और उस result fourth week of June और दिसंबर में आ जाएगा, यानी थर्ड वीक में इसका एग्ज़ाम होगा और लास्ट वीक में इसका रिज़ल्ट आ जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट स्टेप टू सप्लीमेंट्री जो एग्ज़ाम होगा वो फ़र्स्ट वीक ऑफ़ सितंबर और मार्च में होगा, उसका result third week of September और मार्च में आ जाएगा। इसके बाद पीजी के लिए जो counseling होगी वो मई और जून में होगी, यानी कि दो बार ये सॉरी दो बार counseling होगी पीजी के लिए, मई जून महीने में एक बार होगी, उसका रिज़ल्ट आके थर्टी दिसंबर तक जून तक ये कंप्लीट हो जाएँगे, रिज़ल्ट आ जाएगा। और इसके बाद में पीजी course स्टार्ट हो जाएँगे जुलाई और जनवरी में, यानी दो बार counseling होगी, एक मई में counseling होगी। अगर मई वाली counseling में सीटें वैकेंट रह जाती हैं तो दिसंबर में फिर से counseling होगी पीजी के लिए। अभी एक ही बार counseling होती है, आपको पता है पीजी का एग्ज़ाम फ़र्स्ट ऑफ़ संडे मार्च में होता है, हर ईयर होता है ये। तो ये इस बार थोड़ा पोस्टपोन्ड होके आगे हो गया है, ये जुलाई में हो गया है अब की बार। तो अगर जून में, मई जून में सीटें वैकेंट रह जाती हैं तो दिसंबर में फिर से counseling होगी पीजी की, यानी कि पीजी की counseling दो बार होगी। तो मैंने आपको इसके बारे में बता दिया है। लास्ट में वीडियो का सारांश देख लेते हैं एक बार। सारांश यही निकलता है कि इस NMC रेगुलेशन को जो नेक्स्ट एग्जाम के लिए है, NMC रेगुलेशन 2023 को इंप्लीमेंट करने के लिए सेवन मेंबर्स की एक कमेटी बनाई गई थी। उस कमेटी के रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंग अभी सभी स्टेक होल्डर्स से कमेंट्स मांगे गए हैं इस रेगुलेशन के बारे में। सात फरवरी तक ये कमेंट्स देने हैं ऑनलाइन ही। कैसे प्रोसीजर मैंने आपको बता दिया है। इसके बाद इसका फिर से कमेटी द्वारा रिव्यू किया जाएगा और इसमें कोई चेंजिंग हो तो फिर चेंजिंग कमेटी के रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंग की जा सकती है ये। अभी जो नेक्स्ट एग्जाम का हम देख लेते हैं इसमें क्या-क्या रेगुलेशन है। तो next exam MBBS final year complete होने के बाद नेक्स्ट वन का एग्जाम लगेगा, वो स्कोर आपका काम आएगा नेक्स्ट वन क्लियर करने के लिए। उसके बाद आप इंटर्नशिप कंप्लीट कर पाएंगे और वो स्कोर काम आएगा आपका पीजी के लिए, स्कोर admission के लिए काम में आएगा। counseling प्रोसीजर पीजी का सेम वही रहेगा, सिर्फ एग्जाम की जो कंडक्टिंग प्रोसीजर है वो चेंज होगा, बाकी counseling का पीजी का प्रोसीजर सेम रहेगा इसमें। इसके बाद में जैसे ही आप पीजी में admission ले लेंगे, पीजी course कर लेंगे और अगर आपका नेक्स्ट वन कंप्लीट हो जाता है, नेक्स्ट वन कंप्लीट होने के बाद में इंटर्नशिप करेंगे, इंटर्नशिप करने के बाद में इसके बाद में आप नेक्स्ट टू एग्जाम देंगे। मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि जो पीजी का admission होगा वो पीजी का admission इंटर्नशिप करने के बाद ही होगा और जो नेक्स्ट वन का स्कोर है ये पांच साल के लिए वैलिड रहेगा। तो इसमें इंटर्नशिप करने के बाद ही आपका स्कोर पहले आ गया है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आप इंटर्नशिप करेंगे और इंटर्नशिप करने के बाद में आप पीजी course के लिए जाएंगे, वो स्कोर आपका वैलिड रह सकता है। इसमें मैं आपको यहाँ पर एक चीज बता दूं कि हो सकता है नीट पीजी 25 भी कंडक्ट हो, क्योंकि इसी बेस को लेकर जो मैंने आपको ये अभी बातें बताई है स्कोर के लिए कि एक साल बाद इंटर्नशिप होगा और उसके लिए हो सकता है नीट पीजी 25 भी कंडक्ट हो और ये टेस्ट है वो 2020 के लिए भी लागू हो सकता है, NExT Exam 2020 बैच से लागू हो सकता है और ये नवंबर 2024 में लागू हो सकता है। मैं आपको यहाँ बता दूं कि 2019 बैच के लिए पहले लागू करने की कोशिश की गई थी, लेकिन कुछ ऐसे इश्यू आ गए थे क्योंकि 2019 बैच का admission पहले हो गया था, NMC एक्ट बाद में बना है, ये भी एक इसके अंदर रुकावट थी। उसके बाद में काफी सारे लोगों ने इसके बारे में अपोज किया था। इसका जो मॉक टेस्ट के लिए एम्स ने इसके फॉर्म्स भी फिल करवा लिए थे। 28 जुलाई को इसका एग्जाम भी था मॉक टेस्ट का, इसके बाद में fees उन्होंने रिटर्न कर दी, वो एग्जाम कैंसिल कर दिया। तो इस प्रकार से 2019 बैच के लिए तो ये लागू नहीं हुआ, लेकिन हो सकता है 2020 बैच के लिए ये लागू हो जाए। तो 2020 बैच के स्टूडेंट को भी तैयारी रखनी है। तो ये जानकारी थी NMC एक्ट के बारे में जो मैंने आपको बताया है, फिर भी आप ये रेगुलेशन पढ़ सकते हैं। मेरे से कोई Infomation छूट गई है तो आप इसमें जो रेगुलेशन है उसमें पढ़ के आप कमेंट्स के रिप्लाई दे सकते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि इस प्रकार की Infomation हम लेके आते रहते हैं। तो आपसे फिर से मुलाकात होगी नए वीडियो में। तब तक के लिए मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।